तो आज हम बनाने जा रहे हैं नवरात्रि स्पेशल गीले वाले नारियल के साथ में सामा। सामा तो आपने कई तरीके से बनाया होगा, खिचड़ी भी बनाई होगी, नमकीन सामा भी बनाया होगा और कई तरीके से बनाया जाता है। तो इसके लिए हमने लिया है यहाँ पे गीला वाला नारियल जिसके अंदर पानी होता है, और हमने एक कप लिया है यहाँ पे लगभग सामा। सामा लिया है, ये देखिए इस तरीके के, इनको चावल भी बोलते हैं कोई कोई व्रत वाले, और सामा भी बोलते हैं। ये देखिए दानेदार है एकदम। तो अब हम क्या करेंगे, एक बर्तन लेंगे, बर्तन में हम सामे को भिगोने के लिए रख देंगे दस मिनट के लिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको भिगो देते हैं पानी डाल के सामे को, और ऐसे ही छोड़ देंगे। तो यहाँ हमने छोड़ दिया। अब हम क्या करेंगे, नारियल को निकाल लेते हैं। सबसे पहले छील के इसको इस तरीके से छील लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने नारियल को छील लिया, यानी इसका खाल और चमड़ी उतार ली है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको अंदर से फोड़ लेते हैं। ये देखिए, तो अब हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेते हैं नारियल को पूरे। तो यहाँ देखिए मैंने नारियल को निकाल लिया है इसके अंदर से, और देखिए आधा वाला मेरा निकल चुका है ऐसे ही, और आधा नहीं निकला है। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्या करा, गैस के ऊपर रख दिया इसको। जैसे ही गर्म होगा ना तो नारियल को अंदर से अलग कर देगा, इसका छिलका है जो ऊपर वाला खोप खोपटा होता है ना, वो निकाल देगा। तो जब तक हम वो गर्म हो रहा है इधर, हम जब तक क्या करेंगे, इसको कद्दूकस कर लेते हैं नारियल को। तो इस तरीके से सारा नारियल है जो कर लेंगे हम कद्दूकस। हमने छील के इसको कद्दूकस कर लिया है। अब हम क्या करते हैं, गैस की तरफ चलते हैं। तो गैस पे हमने चढ़ा दी एक कढ़ाई, इसमें डालेंगे घी। हमने दो चम्मच घी को डाल दिया है और घी को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब डालेंगे इसमें जीरा। अगर जीरा आप खाते हो व्रत में तो ही डालें, नहीं खाते हो तो स्किप भी कर सकते हो। तो जीरे को अच्छे से हम सेकने देते हैं। और यहाँ पे हम लेंगे यहाँ इसी के साथ ही हम लौंग चार से पाँच, और इसी यहाँ पे लिए हमने काली मिर्ची दस से पंद्रह, और अब डालेंगे यहाँ पे हम कड़ी पत्ता। देखिए हमने कड़ी पत्ते को डाल दिया है और काली मिर्ची को डाल दिया, लौंग को भी डाल दिया, जीरा भी डाल दिया। अब डालेंगे यहाँ पे हरी मिर्ची तीन से चार कटी हुई। तो हरी मिर्ची को हल्का सा सेक लेंगे हम। तो यहाँ देखिए हरी मिर्ची को हमने अच्छे से सेक लिया। अब लिया यहाँ पे बादाम, यहाँ लिए हमने काजू, और इसी के साथ ही लिए हमने थोड़ी सी किशमिश, हो तो डालें ये काजू बादाम, नहीं हो तो ये भी आप स्किप कर सकते हो, और अगर हो तो और अच्छी बात है, क्योंकि टेस्ट आज हम कुछ नए तरीके से सामा की रेसिपी बनाने वाले हैं। तो देखते रहिए आप पूरे वीडियो को। तो अच्छे से इनको भी तेल के साथ में हम काजू बादाम को भी भून लेंगे अच्छे से चलाते हुए। देखिए यहाँ पे हमने काजू बादाम को अच्छे से और किशमिश को भून लिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने नारियल कद्दूकस करके रखा है ना, वो भी हम इसमें डाल देते हैं। अब इसको भी हल्का सा हम यहीं भून लेते हैं नारियल को भी। तो यहाँ देखिए हमने नारियल को अच्छे से भून लिया है। अब इसके बाद में हम डालेंगे सेंधा नमक और काली मिर्ची पाउडर, यहाँ डालेंगे टमाटर। तो इनको भी हम अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए हमने सामे को भिगो दिया था। अब देख लीजिए यहाँ पे मैंने पानी उतना ही डाला है ताकि कि सामा हमारा फूल जावे, पानी हमने ज़्यादा बिल्कुल नहीं डाला है। अगर ज़्यादा हो गया हुआ पानी तो पहले आप निकाल दें इसको और फिर इसको ऐसे ही रख दें, तो पानी थोड़ा बहुत रह भी जाएगा ना, तो सोख कर देंगे सा, सामा के चावल हैं जो। तो चलिए अब इधर हम डाल देते हैं इसमें। अब इसको नारियल के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए मैंने अच्छे से मिला लिया इसको, ये देख सकते हो। अब इसमें हम डालेंगे पानी ताकि कि सामा है जो अच्छे से पकाना है हमें। तो यहाँ हमारे नारियल में से पानी निकला ना, वो भी ले लिया हमने, और थोड़ा सा पानी और डाल दिया इसमें एक्स्ट्रा। तो यानी हमें नाप करके पानी डालना है। यहाँ पे हमने दो कप पानी डालना है। तो दो कप में अच्छे से सामा हमारा फूल के तैयार हो जाएगा और पक के भी तैयार हो जाएगा। तो यहाँ देखिए हमने पानी को दो कप नाप के लिया है, इससे पानी हमने टोटल, और इससे ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं, यानी मैंने एक कप लिया है सामा, तो उसके आ, अगर आपने दो कप बनाया तो चार कप पानी लेना पड़ेगा आपको। तो अब हम क्या करेंगे, इसको सिर्फ दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे लो फ्लेम पे। और अभी कहीं मत जाइए, और भी हमारे सामान रह गए इसमें डालने के लिए। तो यहाँ हमारे दो मिनट हो गए, दो से तीन मिनट। तो यहाँ पे टोटल हमारे तीन मिनट हो गए और इसको हमने बनाया है लो फ्लेम पे, बिल्कुल भी हाई नहीं करनी है। अब हम क्या करेंगे, ढक्कन को हटा लेते हैं, एक बार ढक्कन हटा के चेक कर लेते हैं। तो यह हमने गैस को बंद कर दिया था बीच में, जैसे हमें लगा था कि ये बन चुका है। ये देखिए एकदम खिला खिला हमारा सामा है जो बन के तैयार हुआ है। तो बस यहाँ पे हम इसको ज़्यादा मिलाएंगे नहीं, सिर्फ अब डाल देते हैं यहाँ पे हम कटा हुआ हरा धनिया।
तो बस यहाँ पे हमारा नारियल वाला सामा की रेसिपी है जो बनके तैयार है। अगर आपको नारियल वाला सामा की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको नारियल वाला सामे की रेसिपी कैसी लगी। तो अपने घर पे बनाइए, खाइए और इस नवरात्रों में आनंद उठाइए। देख सकते हो आप कितना खिला खिला बना है, बिल्कुल भी हम बिल्कुल भी ये गुरा नहीं है। और देखिए मन ना तो ये बिल्कुल भी चिपक रहा है। तो जैसे जैसे ठंडा होगा ना वैसे वैसे और ये खिलता जाएगा। ये देखिए हमने बिल्कुल इसको नाप के बनाया है पानी से, तो बिल्कुल भी नहीं घुलेगा ये। तो लीजिए हमारे इस नवरात्रि स्पेशल है जो नारियल वाला सामे की रेसिपी है जो बनके तैयार।